स्रावस्ती जनपस सेस्वक की दुगत घटना सामने आ रही जहाँ पर बालू से लोड़ेट ट्रेक्टर ने बाइक सवार को रौंदा युवक की मौके पर हुई मौत जबकि बाइक पर सवार महला गंभीर रूप से हुई घायल नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आरिफ खान और आप देख रहे हैं स्रावस्ती टूडे निव्ट स्रावस्ती जिले के थाना मलीपूर छेत के डिलवा गाउं के पास कलकलवा मार्जिनल बांद पर भीशर सड़काशाद देखने को मिला जहाँ पर बालो खनर कर ले जा रही तेजरप्ता ट्रेक्टर ट्राली ने एक बाइक को रौन दिया जिससे बाइक चाला की हुआ की मौके पर ही मात हो गई जबकि बाइक पर सवार महला गंभीर रूप से गायल हो गई जिने पुलीस ने एलाज के लिए अस्पताल भेजवा दिया है आपको बताते चले की जानकारी के मुताबिक थाना मलीपूर छेत्र के गराम पंचायद मलीपूर खुर्द निवासी 32 वर्थी है पंचायद मित्र सिमेंद्र स्त्रिवास्तो पुत्र जगदी स्त्रिवास्तो अपनी पुत्री आराध्या का मुंदन संस्कार कराने शनिवास सुबा कलकलवा समय थान माता मंदिर पर परिजनों के साथ संग गय हुए थे मुंडन संसकार खतम हो जाने के बाद बेटी को पत्नी और परिजिनों संग घर भेज दिया और स्वेम बाइक अपनी सास पचास वर्षिय दिनेश कुमारी पत्नी असो कुमार को लेकर घर के लिए निकल लिये राष्टे में रामपुर में कलकलवा माजिनिल बांग पर बालू खनन कर ले जा रही ट्रेक्टर ट्राली ने बाइक को रौन दिया जिससे बाइक चालक सेवंदर स्रिवास्तों की मौके पर ही दर्दनाक मात हो गए जबकि बाइक सवार महिला गंभीर रूप से घायल हो गए जानकारी मिलने पर पर परिजिनों में कोहराम मज गया ग्रामिलों की सोचना पर दल बल के साथ पहुंचे थाना अध्यच हरसवदन सिंग ने एंबूलेंस बलवाकर गायल महिला दिनेस कुमारी को सीएसी मलीपुर में भिजवाकर भरती करवाया वहीं मिर्ता की वग के सोगो पुलीस ने कबजे में लेकर पोस्मास्टम को भेज दिया सीएसी मलीपुर में गायल महिला की हालात गंभीर देख चिक स्कों ने प्रात्मी कुप चार के बाद जिला चिक साले बहराय त्रिफर कर दिया है परिजिनों के अनुसार मिर्ता की वग के यहां सोमवार को परतिभोज का कारिकरम होना था जिसका कार्ड भी साथ लेकर रिष्टेदार में बाट रहा था कैसे हुआ है क्या माम कैसे हुआ है यहार से जात रहा तरह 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 लेकर वाला पर शर्ण के तरह तरह तो यह तुरंक खतम हो गया तो और कोई घायल भी वह है गंभीर रूप से एक मिहरू साथ मारे सास होए एक मिहरू रही है, सास होए उनका है, सास होए उनका है, तो उनका पस्ते हाट तो रहे है अच्छा, ठीक